दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों एनसीईआरटी के अध्यायवार वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की श्रृंखला में आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे सातवीं कक्षा के विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो आपके आगामी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। इस अध्याय में हम सातवीं कक्षा के विज्ञान के अध्याय दस से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों से शुरू करेंगे। ये अध्याय है जीवों में श्वसन। आइए देखते हैं पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ हमारी पेशियों में संचित होता है जिससे कि ऐंठन होती है? तो कई साथी, आप में से कई साथी इसका जवाब जानते हैं, लेकिन देखिए सही उत्तर आपका हो जाएगा लैक्टिक एसिड या लैक्टिक अम्ल। तो आप जानते हैं कि बहुत देर तक व्यायाम करने, तेजी से दौड़ने, साइकिल चलाने अथवा भारी वजन उठाने जैसे कार्यों के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, लेकिन ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए हमारे शरीर को ऑक्सीजन की आपूर्ति सीमित होती है। ऐसी स्थिति में पेशी कोशिकाएं अवायवीय श्वसन द्वारा ऊर्जा की अतिरिक्त मांग को पूरा करती हैं और इस प्रक्रिया में ग्लूकोज के आंशिक विखंडन से लैक्टिक अम्ल और कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण होता है और ये लैक्टिक अम्ल संचित हो जाता है पेशियों में, जिससे पेशियों में ऐंठन उत्पन्न करता है। गर्म पानी से स्नान करने अथवा शरीर की मालिश करवाने पर ऐंठन से आराम मिलता है, क्योंकि इससे रक्त का संचार बढ़ जाता है। इसके परिणामस्वरूप पेशी कोशिकाओं को ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ जाती है, जिससे लैक्टिक अम्ल का कार्बन डाइऑक्साइड और जल में पूर्ण रूप से विखंडन हो जाता है। तो याद रखिएगा, लैक्टिक अम्ल के कारण हमारी पेशियों में जो है ऐंठन या थकान उत्पन्न होती है। अगला प्रश्न है, अंतःश्वसित वायु तथा उच्छ्वसित वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना होता है, आपको बताना है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, आपको परसेंटेज बताना है कि जो हम सांस लेने में वायु लेते हैं उसमें ऑक्सीजन कितना होता है और जो हम सांस बाहर निकालते हैं उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है। तो सही उत्तर हो जाएगा इक्कीस प्रतिशत और सोलह दशमलव चार प्रतिशत। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, हम जिस वायु का अंतःश्वसन और उच्छ्वसन करते हैं वह गैसों का मिश्रण होती है। अंतःश्वसित वायु में इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन और दशमलव शून्य चार प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड होता है, जबकि बाहर निकलने वाली वायु में सोलह दशमलव चार प्रतिशत ऑक्सीजन और चार दशमलव चार प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड होता है। तो जब हम सांस लेते हैं तो उसमें ऑक्सीजन सांस के रूप में हम लेते हैं, लेकिन जब हम निकालते हैं, सांस हमारे बाहर निकलती है तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है।
अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है? पहला कथन है कि भोजन में संचित ऊर्जा श्वसन के समय निर्मुक्त होती है। दूसरा है कि कोशिका के अंदर ऑक्सीजन का उपयोग करके ग्लूकोज कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडित हो जाता है। तीसरा है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भोजन विखंडन को वायवीय श्वसन या एरोबिक रिस्पायरेशन कहा जाता है। तो इन कथनों में से कौन सा सही है? तो आप देख लीजिए पहला और दूसरा ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, कथन एक और दो आपके सही हैं। अगर हम इस प्रश्न की व्याख्या देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भोजन में संचित ऊर्जा श्वसन के समय निर्मुक्त होती है, इसलिए सभी जीवों को भोजन से ऊर्जा प्राप्त करने के लिए श्वसन की आवश्यकता होती है। कथन एक सही है। दूसरा कथन है कोशिका के अंदर भोजन जो ग्लूकोज है ऑक्सीजन का उपयोग करके कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडित होता है, इसलिए कथन दो भी सही है। और आप जान लीजिए कि कोशिका में भोजन विखंडन के प्रक्रम में ऊर्जा मुक्त होती है और ये प्रक्रम कोशिकीय श्वसन या सेलुलर रिस्पायरेशन कहलाता है। तीसरा कथन जो कह रहा है कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भोजन विखंडन को वायवीय श्वसन कहा जाता है, ये गलत है, क्योंकि ऑक्सीजन की उपस्थिति में भोजन के विखंडन की प्रक्रिया वायवीय श्वसन कहलाती है, जब से जबकि ऑक्सीजन की उपस्थिति में भोजन का विखंडन अवायवीय श्वसन कहलाता है। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण जो है स्थिति है। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भोजन विखंडन को वायवीय नहीं बल्कि उपस्थिति में, जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में भोजन का विखंडन होता है उसको वायवीय श्वसन कहते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, दो कथन हैं आपको दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है कौन सा सही है। तो देखिए पहला कथन है कि केचुए श्वसन कार्य त्वचा से करते हैं, बिल्कुल सही है। और दूसरा है मेढक में मनुष्य की भांति फेफड़े होते हैं, फिर भी वे अपनी त्वचा से श्वसन करते हैं। तो दोनों ही कथन आपके सही हैं, एक और दो दोनों ही ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों केचुए अपनी त्वचा से श्वसन करते हैं। केचुए की त्वचा स्पर्श करने पर आर्द्र और श्लेष्मीय प्रतीत होती है, इनमें से गैसों का आवागमन आसानी से हो जाता है। मेढक भी अपनी त्वचा से श्वसन करते हैं, इनकी भी त्वचा आर्द्र और श्लेष्मीय होती है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, श्वसन जो है सभी जीवों के लिए अनिवार्य है, ये आपका कथन है। कारण है कि ये जीव द्वारा लिए गए भोजन से ऊर्जा को निर्मुक्त करता है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि श्वसन सभी जीवों को जीवित रहने के लिए अनिवार्य है, क्योंकि ये जीव द्वारा लिए गए भोजन से ऊर्जा को निर्मुक्त करता है। तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है।
दोस्तों, अगर जो आप देखेंगे अंतः श्वसन द्वारा जो वायु शरीर के अंदर लेते हैं उसमें उपस्थित ऑक्सीजन का उपयोग ग्लूकोज को कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडन करने के लिए किया जाता है और इस प्रक्रिया में ऊर्जा निर्मुक्त होती है। अब आइए अगले प्रश्न पर आते हैं। सूची एक का सूची दो से मिलान करना है और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन करना है। इसमें आपको बताना है कि विभिन्न जीव जो होते हैं वो किस तरह से श्वसन करते हैं। ईस्ट तो आप देखिए, ईस्ट एल्कोहल जो है, एल्कोहल के निर्माण में प्रा जो है यू यूज किया जाता है या प्रयोग किया जाता है। डायफ्राम या मध्यपट जो होता है ये वक्ष गुहा में स्थित होता है। तिलचट्टा आप देखिए, तिलचट्टा में श्वास रंध्र होते हैं जिनसे वह श्वास लेता है। पत्तियां तो आप देख सकते हैं पत्तियों में दोस्तों रंध्र होता है और मछलियां क्लोम के द्वारा श्वसन करती हैं। तो ये आपका सही मिलान हो जाएगा। ईस्ट एल्कोहल निर्माण में प्रयुक्त तो होता है। डायफ्राम वक्ष गुहा को कहा जाता है। तिलचट्टा में श्वास रंध्र होते हैं सांस लेने के लिए। पत्तियां अपने रंध्र की सहायता से श्वसन करती हैं और मछली क्लोन की सहायता से। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ऑप्शन बी दो तीन पाँच चार एक। दोस्तों ईस्ट एक कोश की जीव है, ये अवायवीय रूप से श्वसन करते हैं और इस प्रक्रिया के समय एल्कोहल निर्मित करते हैं। इनका उपयोग शराब और बियर बनाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा श्वसन के समय वायु नासा गुहा श्वास नली से होकर हमारे फेफड़ों में जाती है। फेफड़े वक्ष गुहा में होते हैं और वक्ष गुहा पार्श्व में पसलियों से घिरी होती है। एक बड़ी पेशी परत जो डायफ्राम या मध्यपट कहलाती है वक्ष गुहा को आधार प्रदान करती है और श्वसन में डायफ्राम और पसलियों से बने पिंजर की गति सम्मिलित होती है। तिलचट्टा के शरीर के पार्श्व भाग में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, ये छिद्र श्वास रंध्र कहलाते हैं। तिलचट्टों तथा अन्य कीटों में गैस के विनिमय के लिए वायु नलियों का जाल बिछा होता है जो श्वास प्रणाली या वातक कहलाते हैं। पादपों की सतह पर उपस्थित सूक्ष्म छिद्र होते हैं जो रंध्र की पत्तियां कहलाते हैं और इन्हीं के माध्यम से पौधों में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का विनिमय होता है। अब आइए अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न संख्या सात है कि किसी सामान्य वयस्क व्यक्ति की विश्राम अवस्था में औसत श्वसन दर कितनी होती है। ऑप्शन देख लेते हैं, नौ से बारह प्रति मिनट, पंद्रह से अट्ठारह प्रति मिनट, इक्कीस से चौबीस प्रति मिनट या तीस से तैंतीस प्रति मिनट। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पंद्रह से अट्ठारह प्रति मिनट। दोस्तों कोई वयस्क व्यक्ति जो होता है वो विश्राम की अवस्था में एक मिनट में लगभग पंद्रह से अट्ठारह बार सांस अंदर लेता है और बाहर निकालता है। अधिक व्यायाम करने पर श्वसन दर 25 बार प्रति मिनट तक बढ़ सकती है। अगले प्रश्न पर आते हैं, उच्छ्वसन के समय पसलियाँ क्या होती हैं? बाहर की ओर गति करती हैं, नीचे की ओर गति करती हैं, ऊपर की ओर गति करती हैं या बिल्कुल गति नहीं करती? तो सही उत्तर है उच्छ्वसन या सांस निकालने के समय पसलियाँ जो होती हैं वो नीचे की ओर गति करती हैं। और आप देखिए कि श्वसन के समय पसलियाँ ऊपर और बाहर की ओर गति करती हैं और डायफ्राम नीचे की ओर गति करता है। उच्छ्वसन के समय पसलियाँ नीचे और अंदर की ओर आ जाती हैं, जबकि डायफ्राम ऊपर की ओर पूर्व स्थिति में आ जाता है। तो ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए सातवीं कक्षा के अध्याय ग्यारह, जो कि जंतुओं और पादप में परिवहन से संबंधित है, इनसे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पचा हुआ भोजन, ऑक्सीजन, अपशिष्ट पदार्थ, उपर्युक्त में से रक्त किनका परिसंचरण करता है? तो सही उत्तर है इन सभी का। पचा हुआ भोजन, ऑक्सीजन और अपशिष्ट पदार्थ, इन सभी का परिवहन रक्त के द्वारा होता है। दोस्तों, रक्त एक तरल पदार्थ है जो हमारी वाहिनियों में प्रवाहित होता है। ये पचे हुए भोजन को क्षुद्रांत या छोटी आंत से शरीर के अन्य भागों तक ले जाता है। फेफड़ों से ऑक्सीजन को भी रक्त ही शरीर की कोशिकाओं तक ले जाता है और शरीर की कोशिकाएं भी अपशिष्ट का उत्सर्जन करती हैं। रक्त शरीर में ऐसे अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने के लिए उनका परिवहन भी करता है। अगला प्रश्न है, मानव रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को अपने साथ संयुक्त करके शरीर के सभी अंगों और कोशिकाओं तक इसका परिवहन करता है। बिल्कुल सही है कि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को अपने साथ संयुक्त करके शरीर के सभी अंगों और कोशिकाओं में इसका परिवहन करता है। दूसरा है, हीमोग्लोबिन एक लाल रंग का वर्णक होता है जो ऑक्सीजन से संयुक्त होकर रक्त को लाल रंग प्रदान करता है। तो ये भी सही है आपका, दोनों ही कथन सही हैं। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है, एक और दो दोनों सही हैं। अगर इस प्रश्न की हम व्याख्या देखें तो पाएंगे हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को अपने साथ संयुक्त करके शरीर के सभी अंगों और अंततः सभी कोशिकाओं तक परिवहन करता है। हीमोग्लोबिन की कमी होने पर शरीर की सभी कोशिकाओं को कुशलतापूर्वक ऑक्सीजन प्राप्त करना कठिन होता है और हीमोग्लोबिन लाल रक्त कणिकाओं यानी रेड ब्लड कार्पल्स में उपस्थित एक लाल रंग का वर्णक होता है और हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण ही रक्त का रंग लाल होता है। तो इसलिए दूसरा कथन भी आपका सही है।
अगला प्रश्न है, श्वेत रक्त कणिकाएं अथवा जो है श्वेत व्हाइट ब्लड कार्पल्स निम्नलिखित में से क्या कार्य करती हैं? देखिए, ऑक्सीजन का वहन, कार्बन डाइऑक्साइड का वहन, रोगाणुओं का विनाश या रक्त का थक्का बनाना। तो आप जानते हैं कि श्वेत रक्त कणिकाएं जो है ये रोगाणु प्रतिरोधी होती हैं, ये रोगाणुओं का विनाश करती हैं और रक्त के तरल भाग को प्लाज्मा कहते हैं। रक्त कोशिकाएं कणिकाएं इसमें तैरती रहती हैं। तीन प्रकार की कणिकाएं होती हैं, लाल रक्त, श्वेत रक्त कणिकाएं और पट्टिकाणु या प्लेटलेट्स। और लाल रक्त कणिकाएं ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करती हैं। श्वेत रक्त कणिकाएं उन रोगाणुओं को नष्ट करती हैं जो शरीर में प्रवेश कर जाते हैं, जबकि रक्त का थक्का बनना पट्टिकाणुओं यानी प्लेटलेट्स के कारण होता है। तो याद रखिएगा, श्वेत रक्त कणिकाएं दोस्तों मानव शरीर की रोगाणुओं से रक्षा करती हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए। रक्त, रक्तवाहिकाएं, हृदय और वृक्क उपर्युक्त में से कौन सा मानव शरीर के परिसंचरण तंत्र का हिस्सा नहीं है? इसमें आपको बताना है कि कौन सा मानव शरीर के परिसंचरण तंत्र का हिस्सा नहीं है। तो डी जो है केवल चार जो हो जाएगा दोस्तों, ये मानव शरीर के परिसंचरण तंत्र का हिस्सा नहीं है। और आप जानते हैं कि रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे नामक एक अंग्रेज चिकित्सक ने की थी। रक्त, रक्तवाहिकाएं और हृदय तीनों ही मानव शरीर के परिसंचरण तंत्र का हिस्सा हैं। रक्त ऑक्सीजन, पचे हुए भोजन और अपशिष्ट पदार्थों का परिवहन करता है। ये परिवहन रक्त वाहिकाओं के द्वारा होता है। शरीर में दो प्रकार की रक्त वाहिकाएं होती हैं और धमनी यानी आर्टरी और शिरा यानी वेन. धमनियां हृदय से ऑक्सीजन समृद्ध रक्त को शरीर के सभी भागों में ले जाती हैं। चूँकि रक्त प्रवाह तेजी से और अधिक दबाव पर होता है, इसलिए वाहिनियों की भित्तियां दीवार मोटी और प्रत्यास्थ होती हैं। शिराएं कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को शरीर के सभी भागों में वापस हृदय में ले जाती हैं और शिराओं की भित्तियां अपेक्षाकृत पतली होती हैं और शिराओं में ऐसे वाल्व होते हैं जो रक्त को केवल हृदय की ओर ही प्रवाहित करते हैं और हृदय रक्त द्वारा पदार्थों के परिवहन के लिए पंप के रूप में भी कार्य करता है। और वृक्क जो होता है मानव शरीर के उत्सर्जन तंत्र का हिस्सा है, न कि परिसंचरण तंत्र का। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, हृदय चिकित्सक जो होते हैं हृदय स्पंदन को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं, आपको बताना है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर है स्टेथोस्कोप। देखिए ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है, स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं डॉक्टर हृदय स्पंदन मापने के लिए। हृदय की संरचना जान लेते हैं तो हृदय चार कोष्ठकों या कक्षों में विभक्त होता है। हृदय के कक्ष की भित्तियां पेशियों की बनी होती हैं। ये पेशियां लयबद्ध रूप से संकुचन और विश्रांति करती हैं, जो हृदय स्पंदन कहलाता है। चिकित्सक हृदय स्पंदन को मापने के लिए स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं।
जो हृदय स्पंदन की ध्वनि को आवर्धित कर देता है। पेसमेकर हृदय की गति कम हो जाने पर उसे सामान्य स्थिति में लाने के लिए प्रयुक्त होता है और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ यानी ईसीजी का प्रयोग संकुचन और विश्रांति के समय उत्पन्न विद्युत वाहक बल को मापने और हृदय को किसी अन्य प्रकार के विकार का पता लगाने के लिए किया जाता है। और ईईजी आप जानते हैं, इसका प्रयोग इलेक्ट्रोएन्सीफेलोग्राफ जो होता है ये मस्तिष्क में होने वाली क्रियाओं के निरूपण के लिए और मस्तिष्क संबंधी रोगों को ज्ञात करने में प्रयुक्त होता है, जबकि ईसीजी यानी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ ये हृदय संबंधी विकारों का पता लगाने के लिए किया जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, मछली, हाइड्रा और स्पंज। निम्न उपर्युक्त में से किन में परिसंचरण, कोई परिसंचरण तंत्र नहीं पाया जाता है? आपको बताना है कि इनमें से किसमें कोई परिसंचरण तंत्र नहीं पाया जाता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा हाइड्रा और स्पंज में। दोस्तों ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, केवल दो और तीन में। हाइड्रा और स्पंज जैसे कुछ जंतुओं में कोई परिसंचरण तंत्र नहीं पाया जाता है, जिससे जल में वे रहते हैं वही उनके शरीर में प्रवेश करके उनके भोजन और ऑक्सीजन की आपूर्ति कर देता है। जब जल बाहर निकलता है तो अपने साथ कार्बन डाइऑक्साइड और अपशिष्ट पदार्थों को भी ले आता है, इसलिए परिसंचरण के लिए रक्त के समान तरल की आवश्यकता इन्हें नहीं होती है। सामान्यतः मछलियों में परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। अगला प्रश्न है अपोहन यानी डायलिसिस। अपोहन या डायलिसिस की विधि में किसके अक्रिय हो जाने की स्थिति में प्रयोग में लाई जाती है, आपको बताना है। तो आप जानते हैं अपोहन वृक्क की स्थिति में जो किडनीज हैं उनके अक्रिय हो जाने की स्थिति में या काम न करने की स्थिति में लाया जाता है। वृक्क का प्रमुख कार्य रक्त को छानने का होता है और अपोहन की विधि का प्रयोग वृक्क के वृक्क के अक्रिय हो जाने की स्थिति में किया जाता है और इस विधि में कृत्रिम वृक्क द्वारा रक्त को नियमित रूप से छाना जाता है। वृक्क मानव शरीर के उत्सर्जन तंत्र का महत्वपूर्ण हिस्सा है और वृक्क मूत्रवाहिनियां, मूत्राशय और मूत्रमार्ग सम्मिलित रूप से उत्सर्जन तंत्र बनाते हैं। मानव उत्सर्जन तंत्र द्वारा लवण और यूरिया जल के साथ पसीने तथा मूत्र के रूप में शरीर के बाहर निकाल दिए जाते हैं और शरीर से निकलने वाला पसीना शरीर से हानिकारक तत्वों को बाहर निकालने के साथ साथ शरीर को ठंडा बनाए रखने में भी सहायता करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कुछ जंतुओं के शरीर से अपशिष्ट रसायनों के निष्कासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, पहला है मछली कोशिका के अपशिष्ट उत्पादों को अमोनिया के रूप में उत्सर्जित करती है। दूसरा है कि सर्प अपने शरीर से अपशिष्ट के रूप में नाइट्रिक अम्ल का उत्सर्जन करता है, तो ये सही नहीं है, केवल एक आपका सही है। देखिए, मछली कोशिका के अपशिष्ट उत्पादों को अमोनिया के रूप में उत्सर्जित करती है।
देखिए दोस्तों, जंतुओं के शरीर में रसायनों के निष्कासन की विधि जल की उपलब्धता पर निर्भर करती है। मछली जैसे जलीय जंतु को कोशिका के अपशिष्ट उत्पादों को अमोनिया के रूप में उत्सर्जित करते हैं, जो सीधे जल में घुल जाती है। इसके अलावा पक्षी, छिपकली, सर्प जैसे कुछ जंतु अपने शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन अर्धघन यानी सेमी सॉलिड पदार्थ के रूप में करते हैं। ये पदार्थ यूरिक अम्ल होता है, जो मुख्यतः सफ़ेद रंग का यौगिक है और मानव द्वारा उत्सर्जित अपशिष्ट पदार्थों में यूरिया प्रमुख होता है। अब आइए आगे देखते हैं प्रश्न संख्या नौ पर। सूची एक और सूची दो का मिलान करना है। इसमें पौधों के भाग और उनके कार्यों से आपको मिलाना है। इसमें आप देख लीजिए कि देखिए रंध्र जो होते हैं इनका कार्य वाष्पोत्सर्जन करना होता है। इसके अलावा जाइलम जो है ये जल का परिवहन करते हैं, जाइलम जल का परिवहन करते हैं, आप देख सकते हैं। फ्लोएम जो है ये भोजन का परिवहन करते हैं और मूल रोम जल का अवशोषण करते हैं। तो आप देख सकते हैं तीन, दो, एक और चार। देखिए तीन, दो, एक और चार, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। इस प्रश्न की व्याख्या अगर जो हम देखें तो जाइलम या जिसको दारू कहा जाता है, ये जल और पोषक तत्वों के परिवहन के लिए पादपों में संवहन ऊतक जो है होता है, इसको जाइलम कहते हैं। फ्लोएम ये पौधों में पत्तियों का भोजन का संश्लेषण करती हैं और भोजन को पादप के सभी भागों में ले जाया जाता है। ये कार्य एक संवहन ऊतक द्वारा किया जाता है जिसको कि फ्लोएम कहा जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या दस पर कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि मूलों द्वारा मृदा से अवशोषित जल अभिकर्षित यानी खींचकर तने और पत्तियों तक पहुंचता है, ये बिल्कुल सही है। और दूसरा है कि क्योंकि पत्तियों से जल के वाष्पोत्सर्जन के कारण एक चूषण बल निर्मित होता है, तो इसमें आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या करता है। देखिए दोस्तों, पादपों में वाष्पोत्सर्जन के कारण एक चूषण बल निर्मित होता है, जिसके कारण मूलों द्वारा मृदा से अवशोषित जल खींचकर तने से होकर पत्तियों तक पहुंचता है। ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या भी करता है। वाष्पोत्सर्जन की ये प्रक्रिया पादपों को ठंडा रखने में भी सहायक होती है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है दोस्तों, फुफ्फुस धमनी ऑक्सीजन समृद्ध रक्त का प्रवाह करती है, सही नहीं है। और दूसरा है फुफ्फुस शिरा कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त का प्रवाह करती है, ये भी आपका सही नहीं है। तो दोनों ही कथन आपके गलत हैं। फुफ्फुस धमनी कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को हृदय से फेफड़ों में ले जाती है, तो ये और फुफ्फुस शिरा ऑक्सीजन समृद्ध रक्त को फेफड़ों से हृदय में ले जाती है, दोनों ही कथन आपके गलत हो जाएंगे। अगला प्रश्न और आज की वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि किसी वयस्क व्यक्ति का हृदय औसतन एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? 100 से 110, 70 से 80, 90 से 100 या 25 से 30 बार। तो सही उत्तर है 70 से 80 बार। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। आप जान लीजिए कि परिसंचरण तंत्र में हृदय और रक्त वाहिनियाँ होती हैं। किसी वयस्क व्यक्ति का हृदय एक मिनट में लगभग 70 से 80 बार धड़कता है। इसे हृदय स्पंदन दर कहते हैं। तो याद रखिएगा, एक जो औसत है बहत्तर प्रति मिनट, तो 70 से 80 बार जो है प्रति मिनट किसी वयस्क व्यक्ति का हृदय धड़कता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। NCERT के वस्तुनिष्ठ अध्यायवार प्रश्नों की श्रृंखला में हमने सातवीं कक्षा के अध्याय 10 और 11 से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने सॉल्व किया। ये प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं जैसे यूपीएससी, यूपीपीसीएस, बिहार, राजस्थान पीसीएस और अन्य राज्य सेवाओं के परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के सामान्य विज्ञान खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।